नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं विकास कुमावत और आज हम पढ़ने वाले हैं रसायन विज्ञान यानी chemistry के मोस्ट इंपोर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चन। ठीक है, तो जैसा कि हमने फिजिक्स के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन पढ़े हैं, उसी प्रकार हम chemistry के भी टॉप हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और जैसा कि हमने फिजिक्स में दो पार्ट में किए थे, उसी प्रकार हम chemistry के भी हंड्रेड क्वेश्चन दो पार्ट के अंदर सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान से समझे, वीडियो को अंत तक देखें। जैसा कि आपने देखे फिजिक्स के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, उसी प्रकार chemistry के भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो आप वीडियो को अंत तक देखें और ध्यान से मेरे द्वारा बताए गए कॉन्सेप्ट को समझें। तो शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? जल्दी बताइए दोस्तों, फटाफट आंसर दीजिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? जल्दी आंसर दीजिए, कौन सा है इनमें से रासायनिक यौगिक? जल्दी बताइए आप लोग, आंसर दीजिए, सभी को आंसर देना है। क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर है अमोनिया। क्या है दोस्तों? इसका आंसर है अमोनिया। और अमोनिया का सूत्र क्या होता है? एन एच थ्री। ठीक है दोस्तों, तो अमोनिया जो है वह एक रासायनिक यौगिक होता है। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया था? यानी कि जो इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है उसका सबसे पहले निर्धारण किसके द्वारा किया गया था? जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, किसके द्वारा किया गया था? जल्दी बताइए, फटाफट आंसर करिए जल्दी, बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, आंसर करिए। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन का जो आवेश है उसका निर्धारण किसके द्वारा किया गया था? जल्दी बताइए। तो वह किया गया था किसके द्वारा? मिलिकन के द्वारा। किसके द्वारा? मिलिकन के द्वारा किया गया था। और अगर बात करें इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी, तो वह थॉम्सन के द्वारा की गई थी। ठीक है, जे जे थॉम्सन के द्वारा इलेक्ट्रॉन की खोज की गई थी। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता है किंतु प्रचक्रण होता है? जल्दी बताइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है एक न्यूक्लियर कण है जिसमें कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता है किंतु प्रचक्रण होता है। जल्दी बताइए आंसर। तो इसका आंसर होगा न्यूट्रिनो। ठीक है, ऑप्शन सी। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? ठीक है दोस्तों, आंसर दीजिए, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? आंसर बताइए जल्दी दोस्तों। रासायनिक गुण, केमिकल प्रॉपर्टी, ठीक है, केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात हो रही है, तो केमिकल प्रॉपर्टी जो होती है एलिमेंट की, वह किसके द्वारा डिफाइन की जाती है? जल्दी बताइए।
क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा दोस्तों इलेक्ट्रॉनों की संख्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी इलेक्ट्रॉनिक समरूपण धातु के लिए है? ठीक है दोस्तों, यानी कि संक्रमण धातु के लिए है। बताइए आंसर क्या होगा? पांच का आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। ठीक है, मैं आपको जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पढ़ाऊंगा तब इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा कि कैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरते हैं। ठीक है, आपको पता होगा one S two, two S two हाफ भाव का नियम हम पढ़ेंगे, उस टाइम में आपको यह डिटेल से पढ़ाऊंगा। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है? जल्दी आंसर करिए दोस्तों, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है? तो जैसा कि मैंने बताया था, परमाणु में एक नाभिक होता है और नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं और नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो नाभिक परमाणु में कौन कौन होते हैं? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। फोटोन परमाणु में नहीं पाए जाते हैं। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन डी। ठीक है दोस्तों, और अगर क्वेश्चन में पूछा जाता कि नाभिक में कौन से कण पाए जाते हैं, तो नाभिक में सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की परिघटना की खोज किसने की थी? जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है। रेडियो सक्रियता की परिघटना की खोज किसने की थी? फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों, जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर, जल्दी आंसर दीजिए। तो इसका आंसर होगा हेनरी बेकरल। ठीक है, क्या होगा? हेनरी बेकरल के द्वारा रेडियो सक्रियता की परिघटना की खोज की गई थी। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? ठीक है, जल्दी बताइए इनमें से किस पर ऋणात्मक आवेश होता है, आंसर दीजिए। अल्फा किरण, बीटा किरण, गामा किरण या एक्स किरण, इनमें से किस पर ऋणात्मक आवेश होता है? जल्दी आंसर करिए दोस्तों, किस पर होता है? तो ऋणात्मक आवेश होता है बीटा किरण पर। किस पर होता है दोस्तों? बीटा किरण पर ऋणात्मक आवेश होता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? जल्दी आंसर करिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर करिए फटाफट।
तो क्या होगा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर, जल्दी बताइए। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर है जर्कोनियम। ठीक है, जर्कोनियम एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए किस कण की जरूरत होती है? जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है। मैंने आपको बताया है यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया में आ, को जारी रखने के लिए कौन से कण की जरूरत होती है। जल्दी आंसर दीजिए, किसकी जरूरत होती है बताइए फटाफट। जब यूरेनियम विखंडन होता है तो एक कण बिल्कुल फ्रीली एग्जिस्ट करता है, तो वह होता है न्यूट्रॉन। ठीक है दोस्तों, किसकी आवश्यकता होती है? न्यूट्रॉन की आवश्यकता होती है और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का काम करता है? इसका आंसर तो बता दीजिए दोस्तों, कई बार मैंने सोल्व करवा रखा है, जल्दी आंसर दीजिए। नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का काम कौन करता है? जल्दी आंसर करिए, कौन करता है? जल्दी बताइए आंसर ट्वेल्व का क्या होगा? ऑप्शन सी, भारी जल। ठीक है, क्या होता है भारी जल का फॉर्मूला? डी टू ओ। क्या होता है? डी टू ओ होता है भारी जल का सूत्र। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित रेडियो तत्वों में से किसका उपयोग मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति के मापन में किया जाता है? जल्दी बताइए दोस्तों, इनमें से कौन से रेडियो तत्वों का उपयोग जो हमारे शरीर में रक्त प्रवाह की गति होती है उसके मापन के लिए किया जाता है? तो क्या होगा आंसर? रेडियो सोडियम। ठीक है दोस्तों, आंसर होगा रेडियो सोडियम। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर किनकी भिन्न संख्या की उपस्थिति के कारण होता है? जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, समस्थानिकों की बात हो रही है तो समस्थानिकों में जो अंतर होता है वह किसकी संख्या की उपस्थिति के कारण होता है? जल्दी आंसर दीजिए। तो वह होता है किसके कारण? न्यूट्रॉनों की संख्या के कारण। ठीक है, फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन में समभारिक उत्पन्न होते हैं? ठीक है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से समभारिक उत्पन्न होते हैं? जल्दी फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों, रेडियो एक्टिविटी का क्वेश्चन है, जल्दी आंसर कीजिए। क्या होगा इसका आंसर? समभारिक। ठीक है, यानी कि जिनके परमाणु द्रव्यमान समान होते हैं, एटॉमिक मास जो है वो सेम होते हैं, उन्हें समभारिक कहा जाता है। तो ऐसे कौन से कण होते हैं बताइए जिनके उत्सर्जन से समभारिक उत्पन्न होते हैं? तो ऐसे कण होते हैं बीटा किरणें। कौन सी किरण? बीटा किरणें।
फिर क्वेश्चन नंबर 17 है, किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर क्या होता है? जल्दी आंसर करिए दोस्तों, किसी एक सामान्य व्यक्ति के पीएच का स्तर क्या होता है? जल्दी बताइए, रक्त का पीएच क्या होता है? मैंने बता रखा है आपको, जल्दी आंसर दीजिए, फटाफट बताइए क्या होता है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा रक्त होता है वह क्षारीय होता है या अम्लीय होता है? तो वह क्षारीय होता है। कैसा होता है? क्षारीय, बेसिक मीडियम होता है उसका। तो आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, सात दशमलव तीन पांच से लेकर सात दशमलव चार पांच तक एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच होता है। ठीक है, और मैंने बता रखा है पीएच पैमाने की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो पीएच पैमाने की खोज की गई थी सोरेनसन के द्वारा। किसके द्वारा? सोरेनसन के द्वारा पीएच पैमाने की खोज की गई थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक लुईस अम्ल नहीं है? ठीक है दोस्तों, तो लुईस के द्वारा अम्ल और क्षार की अवधारणा दी गई है, तो इसके द्वारा जो बी एफ थ्री है यह एक अम्ल नहीं है। मैं आपको बताऊंगा लुईस की अवधारणा क्या कहती है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप एवं दाब की समान अवस्थाओं में विभिन्न गैसों के समान आयतन में किसकी संख्या समान होती है? ठीक है दोस्तों, तो यह आपको दिख रहा होगा एवोगेड्रो का नियम है, ताप और दाब समान है तो गैसों के समान आयतन में किसकी संख्या समान है? तो वह होगा क्या आंसर? बताइए, जल्दी बताइए आप लोग, क्या होगा आंसर? तो आंसर होगा अणु की संख्या समान होती है। ठीक है, मॉलिक्यूल, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल समान होते हैं। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? यानी कि इनमें से किस ईंधन के कारण सबसे कम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न होता है? जल्दी आंसर करिए, मैंने आपको इसका भी आंसर बता रखा है। जिस जिस भी स्टूडेंट ने मेरे जो साइंस के लेक्चर हैं अगर वह देखे होंगे तो वह आंसर आराम से दे सकता है। जल्दी बताइए, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं कि जो साइंस के लेक्चर मैंने लिए हैं उनको ध्यान से देखें, क्योंकि इन क्वेश्चन में जितने भी कॉन्सेप्ट आ रहे हैं हम पहले पढ़ चुके हैं, इसलिए उन वीडियो को देखें ताकि आप एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन को समझ सकें, उनके कॉन्सेप्ट को पकड़ सकें, ठीक है, और उन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो बताइए ट्वेंटी का आंसर बताइए, जल्दी बताइए, कौन से ईंधन के द्वारा बहुत कम पर्यावरण प्रदूषण होता है? तो वह है क्या? ऑप्शन सी हाइड्रोजन। ठीक है, हाइड्रोजन एच वन वन। ठीक है, अब बात करें, मैंने एक और नाम बताया था हाइड्रोजन का, भविष्य का ईंधन। ठीक है, हाइड्रोजन जो ईंधन है उसे भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। और इससे प्रदूषण इसलिए नहीं होता, जब हम हाइड्रोजन को जलाते हैं तो हमें पानी मिलता है। क्या मिलता है दोस्तों? वाटर।
फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीयता होती है? जल्दी बताइए दोस्तों, इसका आंसर दीजिए फटाफट। निम्नलिखित में से किसमें शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीय होती है? ऑप्शन पढ़िए और आंसर दीजिए। ऑप्शन पढ़ लीजिए, आपको आंसर आ जाएगा। बताइए जल्दी क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा नियोन। ठीक है दोस्तों, यह एक अक्रिय गैस होती है, शून्य समूह की गैस होती है नियोन। मैंने बता रखा है helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडोन। तो यह नियोन क्या होती है? इसमें शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीय होता है, ध्यान रखना है आपको। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतया में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में निम्नलिखित का उपयोग करते हैं, यानी कि इनमें से किस गैस का उपयोग हम जो सड़क पे रोशनी के लैंप होते हैं उनमें करते हैं? जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, आप सभी को मैंने बता रखा है किसका उपयोग करते हैं, फटाफट बताइए। तो हम सोडियम लैंपों का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? सोडियम लैंपों का उपयोग किया जाता है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न लवणों में सागरीय जल की लवणता में किसका अधिकतम योगदान है? जल्दी बताइए। यहां पूछा जा रहा है कि जो सागरीय जल होता है उसमें किसकी लवणता अधिकतम होती है? आंसर दीजिए 23 का, जल्दी बताइए, आप सभी को पता होगा, ऑप्शन पढ़िए फटाफट। क्या होता है जो सागर का, जो सागरी जल होता है उसमें कौन, किसकी लवणता होती है? जल्दी आंसर दीजिए। तो वह होती है सोडियम क्लोराइड NaCl। ठीक है दोस्तों, जो हमारे खाने का नमक होता है उसकी लवणता बहुत ज्यादा होती है समुद्र के पानी में। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल अणु में निम्नलिखित में से क्या मौजूद होता है? जल्दी आंसर बताइए दोस्तों, क्लोरोफिल के अणु में निम्नलिखित में से क्या मौजूद होता है? आंसर करिए फटाफट, क्या मौजूद होगा? जल्दी आंसर करिए फटाफट बताइए। तो वह होता है मैग्नीज, एम जी। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम किसमें घुल हुए शुद्ध L2O3 के विद्युत अपघटन द्वारा प्राप्त किया जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर भी दीजिए फटाफट। L2O3 के विद्युत अपघटन के द्वारा प्रयुक्त, सॉरी प्राप्त किया जाता है, यानी कि L2O3 का जब हम विद्युत अपघटन करते हैं तो इनमें से कौन हमें प्राप्त होता है? आंसर दीजिए फटाफट। L2O3 तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा क्रायोलाइट। ठीक है दोस्तों, क्या मिलेगा? क्रायोलाइट, जो कि एल्यूमिनियम का अयस्क होता है।
ब्लीचिंग पाउडर निम्नलिखित में से किसे गुजार कर तैयार किया जाता है? ठीक है दोस्तों, जल्दी आंसर दीजिए। ब्लीचिंग पाउडर, जल्दी फटाफट आंसर दीजिए। क्या होगा इसका आंसर? सभी को पता होगा, बूझे चूने पर से क्लोरीन। ठीक है दोस्तों, बूझे चूने पर से जब क्लोरीन को गुजारा जाता है तो ब्लीचिंग पाउडर हमें प्राप्त होता है। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? जल्दी बताइए दोस्तों, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन लोहे का अयस्क है। जल्दी आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से किसे खनिज द्वारा, किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? आंसर बताइए फटाफट, क्या होगा? तो आंसर होगा हेमेटाइट। ठीक है दोस्तों, क्या होगा? हेमेटाइट के द्वारा लोहे को प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों आज हम थर्टी क्वेश्चन के लगभग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आप अंत तक बने रहें और दो चार क्वेश्चन बचे हैं तो ध्यान से देखें और अच्छे से मेरे द्वारा बताए गए कॉन्सेप्ट को समझें और डेली करंट अफेयर भी पढ़ें। डेली वीडियो करंट अफेयर के अपलोड हो रहे हैं तो आप ध्यान से उनको समझें। ठीक है, पहले दस बजे साइंस की क्लास आती है और जैसे ही साइंस की क्लास खत्म होती है आपकी करंट अफेयर की क्लास आती है। ठीक है, तो एक डेढ़ घंटे के अंदर दोनों वीडियो खत्म हो जाते हैं, तो ध्यान से समझें। ठीक है, क्योंकि बड़ी मेहनत करते हैं हम आपके लिए। ठीक है, तो आप कम से कम हमारे लिए बस इतनी मेहनत करें कि बस आप वीडियो को देखें और समझें और हमारे द्वारा बताए गए कॉन्सेप्ट को अपनी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन पर अप्लाई करें और उन क्वेश्चन को सॉल्व करें। ठीक है दोस्तों, तो डेली करंट अफेयर वीडियो भी सभी को देखना है। ठीक है, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेनलेस स्टील तैयार करने के लिए लोह के साथ कौन सी महत्वपूर्ण धातु उपयोग में लाई जाती है? क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जो स्टेनलेस स्टील जब हम बनाते हैं तब उसमें लोहे के साथ और कौन सी धातु मिलाते हैं? तो जल्दी आंसर करिए, कौन सी धातु मिलाते हैं? जल्दी बताइए फटाफट, कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो वह मिलाई जाती है क्या? बताइए जल्दी दोस्तों, आप सभी को आंसर देना है, फटाफट बताइए। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, क्रोमियम। ठीक है, क्रोमियम को हम लोहे के साथ मिलाकर स्टेनलेस स्टील तैयार करते हैं। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयस्क को जंग लगने से रोकने के लिए कौन सी प्रक्रिया लाभकारी नहीं है? दोस्तों ध्यान से पढ़ना, लाभकारी नहीं है। ठीक है, यानी कि इनमें से ऐसी कौन सी प्रक्रिया है जिसे हम अगर जंग लगने से रोकने के लिए अयस्क पर लगाएंगे तो वह ज्यादा लाभकारी नहीं होती है। बताइए आंसर क्या होगा? तो अनिलन। ठीक है, आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, अनिलन।
फिर इसके बाद दोस्तों आज का हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, जंग से बचाने के लिए लोहे से बने पानी के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? जल्दी आंसर करिए दोस्तों, आप सभी को पता होगा। जंग से बचाने के लिए जो लोहे के बने पानी के पाइप होते हैं उन पर हम जस्ते की परत चढ़ाते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? जल्दी बताइए। तो उन्हें कहा जाता है यशदीकरण, ठीक है, ऑप्शन डी आप सभी को ध्यान में रखना है। थोड़ा हिंदी का वर्ड यूज किया है, ठीक है, जस्तीकरण बोला जाता है इसे। तो दोस्तों आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दें। फिर हम नेक्स्ट पार्ट में जब chemistry का हम नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे टॉप हंड्रेड क्वेश्चन का, तो उसमें आगे के क्वेश्चन मैं आपको सोल्व करके बताऊंगा और कई सारे नए कॉन्सेप्ट भी हम जानेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।